Hey guys, it's Divyansh. Welcome back to another episode of Football Daily. और एपिसोड में आज आपकी पहली अपडेट की अगर हम बात करें ना तो हम बात करने वाले हैं थोड़ी सी पियक्कड़ न्यूज़ की, यानी कि जो पी के बात करते हैं। अब रिसेंटली यार यहाँ पर स्काई स्पोर्ट्स के एक पंडित जो कि एक्चुअली में लिवरपूल के एक काफ़ी अच्छे खासे जाने माने प्लेयर भी रह चुके हैं, ग्राम साउनेस, उन्होंने यहाँ पर Casemiro पे एक्चुअली अपनी यहाँ पर टिप्पणी देते हुए ये चीज़ कही, देखो हंसेगा कोई नहीं और गाली कोई नहीं लिखेगा, कि Casemiro real madrid में खेलना ही डिजर्व नहीं करता था। और ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ पर बोल के रुक गए, भाई चूकते ही जा रहे हैं, भाई बोलते ही जा रहे हैं, उसको पता भी नहीं है कि उसका पेटीकोट फाड़ दिया जाएगा यहाँ पर इस स्टेटमेंट के बाद, लेकिन भाई लगा पड़ा है। भाई बोलता है अपने स्टेटमेंट में कि Casemiro बहुत लकी है कि वो उस real madrid में खेल पाया। वो कहता है कि क्रूस, मॉड्रिच, benzema, इन सबको मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि वो real madrid में यहाँ पर खेलते हैं, वो डिजर्व करते हैं, लेकिन Casemiro Casemiro is just a lucky man कि वो यहाँ पर बाकी के जो प्लेयर्स हैं वो उसका गेम एलिवेट करते थे, इसलिए Casemiro खेल पाया था। Casemiro Manchester united जा रहा है एक बहुत ही ओवर प्राइस डील में, सत्तर मिलियन का तो वो है भी नहीं, और यहाँ पर मैनचेस्टर यूनाइटेड कुछ खास उखाड़ नहीं पाएगी Casemiro से। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा है कि आपको क्यों शराब से थोड़ा सा दूरी बना के रखनी चाहिए, और इसलिए सावधान रहे, सतर्क रहे, बस केयर, बी केयरफुल। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं real madrid से एक और खबर की, और वो आती है यहाँ पर मारियानो को लेके। तो भाई देखो, अब जब दोनों पार्टीज के बीच में कंफर्म हो चुका है कि ठीक है, अब तेरे रास्ते अलग मेरे रास्ते अलग, ब्रेकअप इज कंफर्म, लेकिन ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे real madrid ये अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ना चाहती कि अगर पाँच दस पंद्रह मिलियन भी मिल रहा है मारियानो के लिए तो हम क्यों छोड़े। लेकिन मारियानो कहीं ना कहीं सीन वही है मेम्फिस डिपाई बार्सिलोना वाला कि अगर मैं जा रहा हूं तो मैं फ्री के फ्री तौर पे जाऊंगा, ऐसे में यहाँ पर real madrid को ट्रांसफर फी नहीं मिलने वाली और वो रहना भी लालीगा में ही चाहता है। तो ये अभी का सीन बना हुआ है। साथ ही अगर बात करें तीसरी अपडेट की, तो वो आती है कि आज जो यूएफा चैंपियंस लीग के अवार्ड्स भी होंगे उसमें बहुत बहुत बड़ी पॉसिबिलिटीज है कि शायद से benzema को UEFA man player of the year का अवार्ड मिलेगा, यहाँ पर कार्लो एंसेलोटी को मैनेजर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिल सकता है, और यहाँ पर कोर्तो को गोलकीपर का, और यहाँ पे कहीं ना कहीं फॉर्म में शायद से लुका मॉड्रिच को भी एक आधा अवार्ड मिल सकता है। तो real madrid के चार प्लेयर्स को यहाँ पर अवार्ड मिल सकता है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी मैनचेस्टर यूनाइटेड से, बात करते हैं बड़े भैया से। कल कुछ अलग हुआ, हम बात कर रहे थे, जैसे मैंने कल की डेली एपिसोड में बात करा कि कोई नया क्लब रिसर्फेस नहीं, कोई पुराना क्लब रिसर्फेस नहीं हुआ है एथलेटिको, लेकिन अब एक नया क्लब रिसर्फेस हुआ है, और ये कोई ऐसा वैसा अननोन क्लब नहीं है। अगर आपने इस क्लब के मेंबर हो गए तो आपको पता है जिडान के टाइम पे जब जिडान मैनेजर बनेगा नहीं बनेगा तो उस टाइम पे इस क्लब का बहुत बार जिक्र आता था, और हम बात करें यहाँ पे Marseille की। अब कल एक्चुअली वो होता है कि लेक्विप के एक लोकल रिपोर्टर ने, स्टार्टिंग होती है यहाँ पर इसकी कि जो यूनाइटेड के प्रो जो न्यूज आउटलेट्स होते हैं उन्होंने ये चीज डाली है कि क्रिस्टियानो Ronaldo का जो एजेंट है वो यहाँ पर इस समय कहीं ना कहीं Marseille में है और डेफिनेटली यहाँ पर क्रिस्टियानो Ronaldo के रिगार्डिंग कोई बातचीत चल रही है। उन्होंने वहां पर एक तरीके से क्रेडिट्स में उस बंदे का नाम डाल दिया जो कि एक लोकल रिपोर्टर है और उसने उसको रिपोर्ट किया। लेकिन एक्चुअली में जब उस लोकल रिपोर्ट ने उस पर रिप्लाई किया तो उसने इस चीज़ को क्लैरिफाई किया कि यहाँ पर जो जो मीडिया है, जो प्रो क्रिएटर्स हैं, जो एक्चुअली में यहाँ पर न्यूज़ आउटलेट्स हैं, ये थोड़ा सा फैब्रिकेट कर रहे हैं और बात को थोड़ा घुमा रहे हैं। असल में बात यह है कि उसने ये चीज़ कही थी कि जो Ronaldo का, उसने Ronaldo का भी नाम ही नहीं लिया, उसने बस इतना नाम लिया कि जॉर्ज मेंडेस इस समय Marseille में है और उसका सोर्स ये चीज़ कंफर्म कर सकता है कि वहाँ Marseille में। अब लोगों ने एक्चुअली में इस चीज़ को इस तरीके से देख लिया कि Ronaldo का एजेंट जो है वो जॉर्ज मेंडेस है और जॉर्ज मेंडेस यहाँ पर डेफिनेटली Marseille है। अब ये बहुत इस, इसमें ज़्यादा देर नहीं लगती जब एक्चुअली में एक खबर तूल पकड़ लेती है और बात तूल पकड़ लेती है। इसके रिगार्डिंग अगर आप मेन स्ट्रीम न्यूज़ मीडिया को देखोगे तो उन्होंने इस चीज़ को ऐसे कवर किया, देखो कहानी एकदम डॉट टू डॉट बन जाती है कि Marseille यहाँ पर अब एक पोटेंशियली गोट्स की राइवलरी को रिक्रिएट करना चाहती है लीग वन में, कि Marseille यहाँ पर Ronaldo को लेके आएगी और पीएसजी में लियोन मेसी है, चलो भाई भिड़ो बहन चो। लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं है। अगर रिसेंटली हम बात करें तो उसके कुछ ही घंटों बाद यहाँ पर Marseille के एक लोकल रिपोर्टर का क्लैरिफिकेशन आता है और उन्होंने इस चीज़ को कंफर्म कर दिया कि एज ऑफ now Marseille ने कभी इस पॉसिबिलिटी को एक्चुअली में यहाँ पर स्टडी करा ही नहीं है। कभी Marseille ने कभी इंटरनल डिस्कशन होल्ड ही नहीं करे कि वो यहाँ पर Ronaldo को साइन करना चाहते हैं। अभी के लिए तो यही यहाँ पर दिख रहा है और ये चीज़ उन्होंने यहाँ पर कंफर्म करी है। अब देखो अगेन ये ये बकचोदी जो आती है ना मीडिया की, this is what has to be यहाँ पर उसको उसको ऐसे उसको सुई चुबानी पड़ेगी इनके पिछवाड़ा, क्योंकि होता क्या है कि बैंटर बैंटर के चक्कर में ये हो जाएगा कि ठीक है Ronaldo को एक और क्लब ने रिजेक्ट कर दिया, but at the first place ये कभी हुआ ही नहीं है। It was a misunderstanding और ये जो पूरी घुमाई गई है फैब्रिकेटेड बात को, उसको यहाँ पर उसकी वजह से बकचोदी होती है। एंड then I think यहाँ पर जो क्लब्स होते हैं उनको सामने आके अपना स्टेटमेंट देना पड़ता है। तो ये अभी का पूरा पूरा सिनेरियो बना हुआ है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी Antony की, तो भाई Antony की डील में हमको ब्रेक थ्रू मिल चुका है। कल डेविड ऑर्नस्टीन ने रात में ये चीज़ अपडेट कर दी कि Antony की डील अब यहाँ पर इमिनेंट है। ये नहीं कंफर्म है कि हमने ऑफर दे दिया, ये इमिनेंट है कि ये डील होने वाली है। जहां पर हमारा इनिशियल ऑफर 80 मिलियन यूरोस का था, अब यहाँ पर 94 से 100 मिलियन के चक्कर में हम पड़ रहे हैं। ठीक है, I think काफी लोग इस चीज़ पे आ, थोड़ा सा मायूस बैठे हैं कि भाई यार ये तो 20 मिलियन एक्स्ट्रा है, लेकिन तुम ये 20 मिलियन इसको एक पेनल्टी फी मान के चलो कि हमने टाइम पे ये डील कंप्लीट नहीं करी और इसलिए हमको ये पे करना पड़ रहा है। साथ ही अगर हम बात करें कल यहाँ पर रेंजर्स ने पीएसवी को हरा दिया, तो आप मान सकते हो कि कोडी gakpo की डील में भी अब यूनाइटेड यहाँ पर जा रही है। हाँ, अगर लास्ट में चिंदी चोरी ना कर दें और मेम्फिस डिपाई को उठा लें जस्ट because कि वो फ्री एजेंट और आ, बस एक बार सैलरी उसको देनी पड़ेगी, तो मेरे को लगता है कि यहाँ पर कोई कोई बकचोदी नहीं होनी चाहिए। gakpo को लेके आओ, Antony को लेके आओ। जो दिमाग घुमाने वाली बात है ना वो एक्चुअली में ये है कि यहाँ पर फैब्रिजियो रोमानो ने आउट ऑफ नोवेयर ये कंफर्म कर दिया कि हमने यहाँ पर न्यूकासल के गोलकीपर डुब्रावका के लिए यहाँ पर ऑफर डाल दिया है, and he was not even on the recruitment list. अगर हम अपने कुछ रिसेंट गोलकीपर्स की बात करें, यान सोमर की बात करें, उनाई सिमोन, केविन ट्रैप, बाकी प्लेयर्स भी आ रहे थे जर्मन से, बहुत जर्मनी से काफी सही से गोलकीपर आ रहे थे, लेकिन ये, ये किस तरीके की रिक्रूटमेंट स्ट्रैटेजी है?
Dubravka like he I seriously don't know यार। जी, जिस तरीके के प्लेयर्स की रिक्रूटमेंट हम लाते हैं ना, ये प्लेयर्स एरिक टेन के प्रोफ़ाइल में सूट करते हैं या नहीं करते हैं, ये मेरे को समझ में नहीं आता। और मेरे को समझ में ये भी नहीं आता कि अगर एक्चुअली में इतनी ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, अभी तो अभी तक कहाँ थे? पाँच दिन में के मतलब कुछ ऑफ़र मिलता है, कोई वो समर सेल चल रही है, उनकी कुछ चल रहा है, कोई फिफ्टी परसेंट ऑफ़ है तो बस बताओ यार, हमें ही बता दो ये लास्ट के पाँच दिन में कौन सी आत्मा आती है यूनाइटेड में, मेरे को समझ में नहीं आता। तीन महीने हो गए, कोई गोलकीपर का नाम ही नहीं आया। और अब आप कह रहे हो कि हमको तो यहाँ पर डेविड दिया का एक बैकअप लाना, और उसमें भी रिक्रूटमेंट आपकी इतनी इतनी रद्दी है तो क्या बताऊँ मैं? सीरियसली कोई शब्द ही नहीं है। लेकिन इसी के साथ यहाँ पर बात करते हैं अब थोड़ी सी यहाँ पर एफ़ सी बार्सिलोना की। तो भाई बार्सिलोना के रिगार्डिंग यहाँ पर अगर हम बात करें, कल जो मैच हुआ था Barcelona versus Manchester City typical entertaining match था थ्री थ्री से यहाँ पर ड्रॉ हुआ था लास्ट में मारेज ने पेनल्टी मार के गोल को लेवल कर दिया था। अब ये एक काफ़ी यूजुअल सा मैं कहूँगा कि एक ट्रेडिशनल सिटी वाला मैच था, जहाँ पर सिटी अपनी टैक्टिक्स को इम्पोज करना चाह रही थी और सिटी का जो दूसरा गोल था ना, जहाँ पे आई थिंक जाओ कैंसेलो ने पाल्मर के लिए यहाँ पर सेटअप किया था, वो जब स्टेप इन था, वो इस पूरे आई थिंक वो गोल डिफाइन कर सकता है कि what City was trying to do in the entire match बस वो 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 ही करना चाह रहे थे। ठीक है, अब देखो यार, इसको ये तो मैनचेस्टर सिटी का पर्सपेक्टिव था कि वो जो दूसरा गोल उन्होंने सेटअप किया था, वो पूरा ज़ीरो टू नाइन्टी मिनट्स तक चाह रहे थे कि वो उसी तरीके से गेम को सेटअप कर पाए। हाँ आप कह सकते हो कि एक्चुअली में जब हालैंड आ गया तो उनका जो टैक्टिक्स था वो बिल्कुल चेंज हो गया। अब वो मोर डायरेक्टनेस पे ज़्यादा जाने लगे, वो एक्चुअली में काउंटर पे और उनका जो नया स्टाइल है हालैंड के साथ, उसको ज़्यादा वो परसीव करने लगे। लेकिन एक्चुअली में अगर हम बात करें बार्सिलोना की तो मेरे को लगता है कि उन्होंने इस गेम को एक्चुअली में फेजेस में देखा है। एट देर वाज फेजेस जब एक्चुअली में बार्सिलोना बहुत ज़्यादा प्रेस कर रही थी, बहुत ज़्यादा, देखो एक चीज़ उन्होंने मेंटेन रखी थी वो थी उनकी हाई डिफेंसिव लाइन वो उसको आराम से मेंटेन कर पा रहे थे जब भी उनको अपॉर्चुनिटी मिल रही थी। लेकिन यहाँ पर फेजेस का मतलब ये है कि देखो, उनको पता था कि उनको चढ़ना कब है, उनको प्रेस कब करना है, लेकिन उनको ये भी पता था कि उनको सिट बैक करके सिर्फ़ एब्जॉर्ब कब करना है। मेरे को लगता है कि फ़र्स्ट हाफ़ के लास्ट के जो पंद्रह बीस मिनट होंगे, उन्होंने सिर्फ़ सिटी को एब्जॉर्ब किया है यहाँ पर। सिटी का पूरा अटैक है और यहाँ पर बस उन्होंने अपने चांस का वेट किया है। जो उनका दूसरा गोल था डियोंग वाला गोल, वो against the run of play मतलब उनके पास पाँच दस मिनट में कोई चांस ही नहीं आया था एंड येट उन्होंने गोल स्कोर कर दिया था। और ओबामेयांग का वो गोल, भाई दैट्स अमेजिंग भाई वो फीफा गोल था लिटरली वो फीफा गोल था। लेकिन ओवरऑल मेरे लिए काफ़ी एंटरटेनिंग मैच था। टैक्टिकली की हम बात करें तो ठीक है आई थिंक यहाँ पर आ, अगर डियोंग की बात करें काफ़ी नए फेसेस हमको देखने को मिले। एक चीज़ थी कि दोनों के गोलकीपर जो थे वो बकचोदी काट रहे थे तो वो एक काफ़ी अलग सी है। हाँ एक एक और मैं चीज़ बताता हूँ Julian Alvarez is a very very young and bright prospect भाई वो बहुत बंदा एनर्जेटिक है एग्रेसिव है। He is definitely going to be the Gabriel Jesus मेरे को लगता है कि यहाँ पर गैब्रियल जेसूस को वो रियूनिट कर सकता है if to be very very precise लेकिन इसी के साथ अगर बात करते हैं दो और ऐसी डील्स की जो कि यहाँ पर कंप्लीट हुई है और अंडररेटेड हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आते हैं Alexander Isak from जो Real Sociedad to Newcastle United Newcastle ने 60 मिलियन की डील यहाँ पर कंप्लीट कर दी है। लेवल देख रहे हो तुम? अब ये मजाक नहीं है भाई, ये मजाक नहीं है, मजाक बहुत पहले छोड़ के चला गया है। What Newcastle is doing, ये बिग सिक्स को बिग सेवन बना के ही मानेंगे भाई। इस समय मैं मेरे को लगता है कि अगर न्यूकासल अपने आप को यूरोपा लीग या फिर कॉन्फ्रेंस लीग के लिए एक कंटेंडर मानती है तो वो है। And to be very honest I think Newcastle United शायद से वेस्ट हैम के ऊपर आ सकती है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं है कि वेस्ट हैम यहाँ पर कुछ पीछे है भाई। वेस्ट हैम ने भी देखो स्कमाका की साइनिंग करी है और रिसेंटली यहाँ पर वेस्ट हैम ने लुकस पाकेता के लिए यहाँ पर ऑफर डाल दिया फॉर 34 मिलियन यूरो। ये वो दो प्लेयर्स हैं जो कि एक टाइम पे एक्चुअली में कभी यूनाइटेड से लिंक्ड हुआ करते थे। ये वो प्लेयर थे जो कि एक टाइम पे कभी बहुत यूरोपियन पावर हाउस से लिंक्ड हुआ करते थे और आज कहीं ना कहीं इनकी डील सेटल होती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल अगर हम ऊपर ऊपर से देखें तो समर ट्रांसफर विंडो में जो शुरुआत में हम कह रहे थे कि ये player high high recruitment strategy वाली उस लिस्ट में सबसे ऊपर आ सकते हैं, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं अब फाइनली मूव ऑन करते हुए दिख रहे हैं। चाहे हम अलेक्जेंडर इसक की बात करें, चाहे हम यहाँ पर लुकस पाकेता की बात करें, ठीक है एनकुंकू इज एनकुंकू थोड़ा एक एक्सेप्शन हो सकता है। अर्लिंग हालैंड तो खैर मूव कर ही चुका है, जूलियन अल्वारेज भी मूव कर चुका है, आडेयामी मूव कर चुका है, उसके बाद स्कमाक्का मूव कर चुका है, तो काफ़ी सारे प्लेयर जो था वो यहाँ पर मूव कर चुके हैं डेफिनेटली। तो ये था आज की टोटल अपडेट। भाई डेफिनेटली रात को यहाँ पर लाइव होने वाला है, आज चैंपियंस लीग को, चैंपियंस लीग का जो ग्रुप स्टेज है उसका ड्रॉ होगा, तो do make sure कि आप यहाँ पर ट्यून इन जरूर करें। तब तक के लिए stay tune, stay safe and I will see you in the next episode.